हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Doubtnut Learn and Fun पर। और आज के इस सेशन में हम लोग बात करने वाले हैं कि class 10th की साइंस की प्रिपरेशन हम लोग कैसे शुरू करें, ठीक है, क्योंकि साइंस एक इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है और काफी इंटरेस्टिंग भी है। आप लोगों को 10th के बाद 11th में काफी ऑप्शंस भी मिलते हैं, साइंस का एक पूरा अलग से स्ट्रीम होता है। तो किस तरीके से हम 10th की साइंस को स्ट्रॉन्ग करें ताकि हम लोगों को 11th में हेल्प मिले। ओके, अपना सेशन शुरू करने से पहले मैं एक चीज लिखना चाहता हूं कि जो 10th की साइंस है it is very easy compare to class 9th। ये वर्ड आप लोगों को सुन करके शायद काफी अच्छा लगेगा और काफी मतलब हौसला बढ़ेगा, क्योंकि 10th की साइंस में कुछ भी नहीं है, बहुत आसान है। और जिन बच्चों को पास होना है ना उनके लिए तो मतलब बस ऐसा है कि 4 चैप्टर पढ़ लो पास हो जाओगे, ठीक है। अच्छा, अब यहाँ पे शुरुआत करते हैं, कुछ पहले बेसिक बातें बताता हूँ, फिर उसके बाद मैं आपको ये बताऊंगा कि आप लोगों को किन-किन चीजों का ध्यान रखना है इस पूरे साल में। एंड ये जो Strategy है ये सिर्फ साइंस के ऊपर ही काम नहीं करेगी, जो बाकी सब्जेक्ट्स हैं आप लोगों के उन पे भी काम करेगी। तो ध्यान से एक-एक चीज को मेरी अच्छे तरीके से सुनना है। हाँ, उसी तरीके से जिस तरीके से जब आता है आपकी उनका फ़ोन, ठीक है, तो याद रहता है ना कि हाँ हाँ क्या क्या बोला था, ठीक है, और कहाँ पे मिलने के बुलाया था, इस समय पे बुलाया था, वैसे ही हर एक बात को ध्यान से सुनना है, ठीक है। पहली बात तो अभी cbse ने क्या कहते हैं एक नई एनसीईआरटी जो है बेसिकली कह सकते हैं रेशनलाइज एनसीईआरटी जो है पब्लिश करी है इस ईयर। उसमें से जो भी डिडक्टेड Syllabus थे उनको हटा दिया गया है। ओके, तो अब आप लोगों को कोई परेशानी रहेगी नहीं। अब की बारी जो आप लोगों के पास एनसीईआरटीज आएगी वो कंप्लीट जो चैप्टर Syllabus में या एग्जाम में आ रहे हैं वही वाली एनसीईआरटी आप लोगों को मिलने वाली है। तो ऐसा नहीं होगा कि हाँ आप लोगों ने क्या कहते हैं कुछ पढ़ना है या कुछ छोड़ना है, जो टॉपिक्स नहीं आ रहे हैं उनको भी cbse ने हटा दिया है। अब यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे आप लोगों के केमिस्ट्री के चैप्टर्स हैं, that is chemical reaction and equation, acid bases and salts, metals, non metals, carbon and its compound. अब ये जो चैप्टर है ना, या मैं कहूँ कि 10th की साइंस इंपॉर्टेंट क्यों है, क्योंकि केमिकल रिएक्शंस एंड इक्वेशंस अगर आप लोगों ने अभी नहीं समझा तो 11th और 12th में आप लोगों को बहुत दिक्कत होगी। एसिड, बेस, सॉल्ट क्या होता है अगर आपको ये अभी पता नहीं लगा तो आपको फ्यूचर में बहुत दिक्कत होगी। Metals and non metals and same with carbon and compound. ये चीजें या 10th की साइंस आप लोगों की आसान है, बट जितना ही मैं कहूंगा ना, अगर मैं कह रहा हूं कि 200% आसान है, बट मैं उतना ही कहूंगा कि इतनी इंपॉर्टेंट भी है, क्योंकि यहां से 11th में और 12th में आप लोगों को बहुत सारी चीजें, अ, कनेक्टेड दिखेंगी अगर आप साइंस लेते हैं तो। ओके, अब ये चारों आपके सामने केमिस्ट्री के चैप्टर्स हैं। इन सब में से अगर मैं वेटेज की बात करूं तो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट हमारे लिए कार्बन एंड कंपाउंड्स हैं और केमिकल रिएक्शंस एंड इक्वेशंस हैं। cbse के अंदर इन चैप्टर्स का वेटेज बहुत ज़्यादा होता है। अभी मैं आप लोगों को दिखाऊंगा अभी वेटेज किस तरीके से किस तरीके से नहीं है। तो ये चारों चैप्टर केमिस्ट्री के हैं आप लोगों के, ठीक है। यहाँ पे आप लोगों के चारों chapter life process, control and coordination, how do organism reproduce और हेरिडिटी वाला चैप्टर जो है वो आप लोगों का भी क्या कहते हैं बायो का चैप्टर है। इसमें से एवोल्यूशन वाला पोर्शन हटा दिया गया है, सिर्फ हेरिडिटी वाला पार्ट बचा हुआ है।
फिजिक्स की बात करें तो human eye and colourful world, electricity, magnetic effect of electric current and last जो हमारा chapter that is our environment, ये भी बायोलॉजी के अंदर आता है। सो बायोलॉजी के चार चैप्टर हैं, फिजिक्स के तीन चैप्टर हैं और केमिस्ट्री के टोटल चार चैप्टर हैं, ठीक है। सो टोटल आप लोगों का fourteen, fourteen, sorry, thirteen chapters होते हैं, उन थर्टीन चैप्टर्स को आप लोगों को कवर करना है। नाउ अब कुछ चैप्टर्स के ऊपर मैं स्पेसिफिकली, अ, स्टार मार्क कर रहा हूं। एक तो ये हो गया, ठीक है, अ, एक ये हो गया एंड उसके बाद यहाँ पे ये हो गया and the most awaited chapter of biology that is reproduction, वो भी आप लोगों की class 10th में है, तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट चैप्टर है। फिजिक्स की अगर मैं बात करूँ तो फिजिक्स के अंदर हमारा इलेक्ट्रिसिटी कह लो, ठीक है, एंड मैग्नेटिक इफेक्ट कह लो, ये वो चैप्टर्स हैं, ये छह वो चैप्टर्स हैं जिनको अगर आप ढंग से पढ़ लेते हैं तो आप एग्जाम में पास हो सकते हैं। तेरह में से छह चैप्टर करके आप एग्जाम में बढ़िया मार्क्स ला सकते हैं, यानी कि सौ में से सत्तर मार्क्स ला सकते हैं, ठीक है। अब बाकी आप जो बचे तीस मार्क्स उनके सारे, मतलब उनके जो बाकी के चैप्टर्स हैं उनके हेल्प से आएंगे। तो अगर हम लोगों को शुरुआत करनी है तो हमको किन चैप्टर से करनी है, इन चैप्टर से। मैं ये नहीं कह रहा कि सीक्वेंस ब्रेक करना, बट स्टार्ट करना केमिकल रिएक्शन से। बायोलॉजी की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे शुरुआत करनी है लाइफ प्रोसेस से। फिजिक्स की बात करूं तो मैं यहाँ पे शुरुआत करना इलेक्ट्रिसिटी से, ठीक है, क्योंकि इलेक्ट्रिसिटी के बाद ही मैग्नेटिक इफेक्ट्स जो हैं इलेक्ट्रिक करंट के वो समझ में आएंगे, तो इलेक्ट्रिसिटी से पहले शुरुआत करना है। ये हम लोगों ने आपको बताया इंपॉर्टेंट चैप्टर्स। यहाँ पे एक इमेज है जो आप लोगों को बता रही है कि कौन-कौन सा वेटेज है। ये जो इमेज है लास्ट ईयर के बेसिस पे है, यानी कि लास्ट सेशन के बेसिस पे है। cbse अपने मार्किंग पैटर्न में इतना चेंज नहीं लेकर के आती है। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो केमिस्ट्री यानी कि केमिकल नेचर वाला जो चैप्टर दे रखा है, chemical substance nature and behaviour, तो केमिस्ट्री 25 मार्क्स की है। वर्ल्ड ऑफ लिविंग के अंदर आपका 25 मार्क्स का दे रखा है, ठीक है। नेचुरल रिसोर्सेज और नेचुरल रिसोर्सेज वाला हमारा चैप्टर या यूनिट कह सकते हो पूरा हट ही चुका है। इलेक्ट्रिक करंट में आपका 13 मार्क्स का है, तो ये इसके पास चले जाएंगे, ठीक है। नेचुरल फिनोमिना में हमारा थोड़ा क्या कहते हैं लाइट वाला पार्ट आता है, तो इन दोनों को ऐड कर दो और यहाँ पे ऊपर ले आओ, ठीक है। मतलब ये नेचुरल रिसोर्सेज में आवर इन्वायरमेंट आता है, तो इसके नंबर ऊपर दे दो, इन दोनों को ऐड कर दो और इसको देख लो, तो 25 मार्क्स, ठीक है, ये भी 25 मार्क्स। और बायोलॉजी जो है आप लोगों की अप्रॉक्सीमेटली 30 मार्क्स की आती है, उसका वेटेज ज़्यादा होता है क्योंकि चैप्टर भी ज़्यादा है, ठीक है। तो ये बेसिक आइडिया है, आप लोगों को वेटेज पता लग चुका है कि बायोलॉजी का वेटेज ज़्यादा होता है, केमिस्ट्री और फिजिक्स का कम होता है। ज़्यादा भी करेंगे तो बायोलॉजी 28 मार्क्स ही कर देंगे, ठीक है, यहाँ पे एक एक दो दो नंबर बढ़ा देंगे, लेकिन बायोलॉजी का वेटेज हमेशा ज़्यादा होता है compare to chemistry and physics, क्योंकि चैप्टर्स भी ज़्यादा हैं, जो कि बहुत ऑब्वियस सी बात है, ठीक है। अब ये पता लग गया कि क्या हमारा चैप्टर आ रहे हैं।
आ, क्या हमारा वेटेज रहेगा ये पता लग गया। अब आगे बढ़ते हैं कि किस तरीके से प्रिपरेशन हम लोग कर सकते हैं। आपके पास दो ऑप्शंस हैं। पहला ऑप्शन बहुत ही ज़्यादा सिंपल है और कुछ खास मेहनत नहीं लगेगी, सब कुछ आप लोगों को करा कराया मिलेगा। आप लोगों को बस एक काम होगा, that is you have to give time, you have to study. वो है हमारा Believers Batch, जहाँ पे आप लोगों को हम 10th की एकदम बढ़िया तरीके से तैयारी करवाएंगे फाउंडेशन के लेवल पे, यानी कि आपको 10th तो हम करवाएंगे, उसी के अंदर एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन भी देंगे, ठीक है, जो 11th की इंक्लूड होगी। आप मानोगे नहीं मेरी बात, बट अगर आपको समय मिले तो यूट्यूब पे ऊपर मेरा लाइफ प्रोसेस का वन शॉट देखना, वहाँ पे जो मैंने पढ़ाया है, या how do organism reproduce का वन शॉट देखना चैनल पे है। जो मैंने ये पढ़ाया है ना रिप्रोडक्शन का, इसके अंदर मोस्टली या कह सकते हो 30% तो मैंने 12th क्लास का भी कवर कर दिया है। क्यों? क्योंकि मुझे पता है ये चैप्टर आगे कवर होगा, आगे इसको पढ़ना है, तो बेस अगर स्ट्रांग रहेगा तो ही बिल्डिंग स्ट्रांग बनेगी। और सिर्फ मैं ही नहीं, सारे टीचर्स ऐसे पढ़ा रहे हैं कि फाउंडेशन लेवल, यानी कि आपको 10th क्लास में अगर कुछ 11th की चीज़ें टच हो रही हैं उस टॉपिक से तो उसको कवर कर लेते हैं, 12th की कुछ टच हो रही है तो उसको कवर कर लेते हैं। सो Believers Batch है आपको, यहाँ पे आप लोगों को एकदम डिटेल लेक्चर्स मिलेंगे फाउंडेशन लेवल तक के, मतलब बढ़िया एकदम 11th 12th भी उसमें थोड़ा थोड़ा कवर करेंगे। दूसरी बात, इसमें हिंदी और आईटी भी है, सीए के लेक्चर्स भी हैं, कंप्यूटर एप्लीकेशंस के। बच्चों को हिंदी और आईटी में बहुत परेशानी होती है तो आपके लिए वो भी हम लोगों ने अवेलेबल, अ, करवा रखा है। ये देख सकते हो जेई और नीट फाउंडेशन क्लासेस। अब जेई और नीट फाउंडेशन क्यों बोला गया है? क्योंकि यहीं पे हम लोगों आपकी ऐसी तैयारी करवाएंगे कि आप अगर आगे आगे साइंस ले रहे हैं तो वहाँ पे आप लोगों को जेई की प्रिपरेशन में, नीट की प्रिपरेशन में कोई परेशानी ना लगे। सैम्पल पेपर जो होंगे पूरे प्रोवाइड करेंगे हम लोग आप लोगों को, क्योंकि बोर्ड का साल है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि स्कूलों के अंदर पेपर बन रहा है, बाहर पेपर देने जाना पड़ेगा, बाहर सेंटर्स पड़ेंगे। सबसे बड़ा चेंज लाइफ का यही है। अभी पिछले 9 सालों से आप स्कूल के अंदर पेपर दे रहे थे, अब आप लोगों को स्कूल के बाहर पेपर देने जाना पड़ेगा, ठीक है, आपके सेंटर्स बाहर पड़ेंगे। ये एक बहुत बड़ा चेंज होता है 10th में। ओके, 500 क्वेश्चंस की पीडीएफ है, लाइव सेशंस और जूम सेमिनार्स। आपको गाइडेंस की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। आप लोगों को पता होना चाहिए कि हम 10th को कैसे डील करें कि हम टॉपर बने। देखो, अगर आप लोग पढ़ोगे, आई बिलीव कि हाँ भाई ठीक है 80 प्लस स्कोर कर दोगे, कोई दिक्कत नहीं आएगी। और आजकल 80 प्लस स्कोर करना is not a big deal, लेकिन 80 प्लस से 90 पे कैसे जाएं या 95 पे कैसे जाएं, क्योंकि जितना कंपटीशन आजकल चल रहा है 95 भी आजकल एवरेज बन चुका है। अभी रिजल्ट्स आएंगे तो देखना, एवरेज बन चुका है 95, तो 95 तक कैसे जाए मिनिमम, वो मैटर करता है। वो आपको एक अच्छी मेंटरशिप से, अच्छी गाइडेंस से पहुंचाया जा सकता है, ठीक है। डिटेल्ड लेक्चर्स हो गए, टीचर्स की स्लाइड्स जो मैं नोट्स बनाएंगे हम लोग, वो आपके पास पहुंचेंगे। वन शॉट लेक्चर्स भी प्रोवाइड करेंगे कि इफ इन केस आप लोगों ने सब कुछ पढ़ लिया है एंड आपको क्विक रिवीजन करना है पूरे चैप्टर का 2 घंटे के अंदर, तो आप लोगों को लेक्चर्स भी मिलेंगे। होमवर्क हर चैप्टर के टेस्ट होंगे एंड चैप्टर वाइज आपको नोट्स मिलेंगे, तो आपको ज़्यादा मेहनत नहीं करनी है, आपको सिर्फ पढ़ाई करनी है। ये आप कर सकते हैं। अगर आप इस कोर्स के अंदर एनरोल होना चाहते हैं तो एक नंबर है हमारा, दैट इज 0, एक मिनट रुको, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ 01247158250, ठीक है, 01247158250 ये नंबर है, आप इस पे कॉल कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दे रखा है हम लोगों ने, और भी वहाँ पे WhatsApp के नंबर है, आप उसको भी क्लिक कर सकते हैं, ठीक है। अब आते हैं, ये एक आसान तरीका हो गया कि आप कोर्स में एनरोल करो, ठीक है, नोट्स भी हम प्रोवाइड करेंगे, सारी चीज़ें हम प्रोवाइड करेंगे, आपको बस अपना समय देना है एंड आप उसके हेल्प से, ठीक है, अच्छे तरीके से स्कोर कर सकते हैं 95%। या अब आप क्या करो, अब आपने चैप्टर रीडिंग जो है स्टार्ट करी है, तो जब साल की शुरुआत होती है तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो हम लोगों को करनी होती है वो होती है नोट्स, ठीक है, क्योंकि आप बार बार ही बार बार ही एनसीईआरटी को नहीं पढ़ सकते हैं। हम लेक्चर्स में एनसीईआरटी के अलावा जो आपकी एडिशनल बुक्स हैं उनसे भी कंटेंट लेते हैं, ठीक है। बाकी आपको अगर लगे कि एनसीईआरटी से पढ़ना है तो एनसीईआरटी से पढ़ सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, बट क्वेश्चंस कभी एग्जाम से थोड़े बाहर या आउट ऑफ द बॉक्स आ जाते हैं एंड वहाँ पे आपको एडिशनल बुक का रेफरेंस लेना पड़ता है। मैं फिर से कहूँगा, स्कूल वाले पेपर नहीं बना रहे हैं, पेपर आपका CBSE से आएगा तो वो एनसीईआरटी तो यूज़ करेगा पूरी, लेकिन अगर उसको कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें लगी, ठीक है, कॉन्सेप्ट रिलेटेड, वो भी वो पेपर में डालेगा, तो पेपर भी अब स्कूल में नहीं बन रहा है। नोट्स इंपॉर्टेंट है। अब नोट्स बनाने के लिए आप लोगों को देखने पड़ेंगे लेक्चर्स। अब दो तरीके से बना सकते हो, या तो खुद से एनसीईआरटी रीड कर सकते हो, है ना, डायरेक्टली खुद से एनसीईआरटी रीड करी, जो भी आप लोगों को लगा कि भाई ठीक है मैंने 2 से 3 पेजेस पढ़े एंड जो उसमें इंपॉर्टेंट लगा आपने उसको नोट्स में लिख लिया। नोट्स का मतलब है शॉर्ट पॉइंट्स में, ऐसा नहीं कि पूरा एनसीईआरटी छाप दी फिर तो नोट्स का कोई पॉइंट ही नहीं है, शॉर्ट नोट्स में हमने उसको लिख लिया, फिर आपने 2-3 पेजेस पढ़े, फिर आपने उसको एनसीईआरटी के अंदर लिख लिया, तो आप लोगों के वो प्रिपेयर हो जाएंगे, नोट्स प्रिपेयर हो जाएंगे। अच्छा, नोट्स ऐसे बनाने हैं कि अगर आपने इन नोट्स को एक बारी बना दिया है तो सेकंड टाइम फिर से बनाने की जरूरत ना बने, क्योंकि हम साल के बीच में नोट्स बनाना वेस्ट, मतलब नोट्स बनाने के ऊपर टाइम नहीं दे सकते या नोट्स बनाने के लिए टाइम वेस्ट नहीं कर सकते। हम इस तरीके से नोट्स बनाएंगे कि हम लोगों ने एक बारी बना लिए हैं, अब अगर इसमें कुछ एडिशन करना पड़े तो थोड़ा स्पेस वगैरह अच्छे तरीके से छोड़ते हुए चलना, कि साइड में थोड़ा स्पेस छोड़ दिया तो अगर मेरे को कुछ नया सीखने को मिला तो उस टॉपिक के बगल में मैंने वो पॉइंट ऐड कर दिया है, ठीक है। नोट्स हो गए, लेक्चर हो गए। कोई भी चीज को मेमोराइज करने के लिए the most important thing is revision. आप किसी भी चीज को ज्यादा देर तक याद नहीं रख सकते हैं अगर आप उसकी रिवीजन ना करें, ठीक है। आप लोगों ने पहला चैप्टर, कोई भी मैंने जो इंपॉर्टेंट चैप्टर बताया उसमें से पहला चैप्टर उठाया आपने, ठीक है, आपने उसके नोट्स बनाए, ठीक है। कल आपने दूसरा, मतलब 3-4 पेजेस पढ़ने के बाद कल आपने नेक्स्ट कुछ 3 पेजेस पढ़े। अब ये मत करना कि आपने पहला वाला जो नोट बनाया था, ये जो नोट्स थोड़े से बनाए थे, इसका रिवीजन ही नहीं करा।
टाइमली रिवीजन, या कह सकता हूं मैं एक टर्म लिखूंगा पीरियोडिक रिवीजन, ठीक है। पीरियोडिक रिवीजन जो होती है आप लोगों की, वो आप लोगों को काफी हेल्प करती है to improve your knowledge. Periodic या कह सकते हो रेगुलर रिवीजन, यानी कि आपने पहले एक हफ्ते के अंदर रिवीजन करी, फिर उसके बाद दूसरे हफ्ते भी रिवीजन करी, फिर आपने तीसरे हफ्ते रिवीजन करी, फिर आपने चौथे हफ्ते रिवीजन करी। जब आप पीरियोडिकली किसी चीज़ की रिवीजन करते हैं तो वो आपके दिमाग में बैठ जाती है एंड यही सत्य है और यही चलता आया है। आप ये सोचोगे कि ठीक है मैंने अभी नोट्स बना लिए हैं, अब क्या टेंशन है, आराम से पढ़ लूंगा। फिर लास्ट में ना बच्चे ना बहुत ज़्यादा वो करते हैं कि भैया मेरे को तो याद ही नहीं हो रहा है, ठीक है, या भैया मैं पढ़ रहा हूँ, मैंने पूरा चैप्टर पढ़ लिया लेकिन ऐसा लग रहा है कि आ, मेरे को दिमाग में आ ही नहीं रहा है कुछ। तो लास्ट में बच्चे ये प्रॉब्लम फेस करते हैं। एंड ट्रस्ट मी, अब की बारी जब पेपर हुआ था तो बहुत सारे बच्चे ऐसे थे जो मेरे को बोल रहे थे कि भैया हमने पढ़ लिया है, हमने सब कुछ प्रिपेयर कर लिया है, but still we are feeling like कि हमें कुछ याद नहीं हो रहा है। It is because of lack of revision, lack of confidence. जब खुद पे कॉन्फिडेंस नहीं होता तो हम ऐसा फील करते हैं। सो, उस सिचुएशन में नहीं पहुंचा जा सकता। अगर आप डे वन से किसी चीज़ को पढ़ते आ रहे हैं, रिवीजन करते आ रहे हैं, पूरे साल रिवीजन कर रहे हैं, तो आपके लिए बढ़िया रहेगा। एंड ज़्यादा मेहनत नहीं करनी है, क्योंकि डे वन से पढ़ रहे हो तो उतनी मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है। अपना साइंस, मैं सिर्फ साइंस की बात करूं तो साइंस को दिन का सिर्फ एक घंटा दो, ठीक है, यहाँ पे, या दिन के टोटल मैं कहूँगा कि दो घंटे निकाल लो, ठीक है, टू आवर्स निकाल लो। अपार्ट फ्रॉम क्या कहते हैं जो आपका कोचिंग एंड ऑल है, ठीक है, उसके अलावा कह रहा हूँ ट्यूशन्स वगैरह जो है, अपार्ट फ्रॉम दैट दो घंटे निकाल लो, एक घंटे साइंस, एक घंटे कोई दूसरा सब्जेक्ट मैथ्स। फिर दूसरे दिन आप लोगों ने क्या कहते हैं हिंदी इंग्लिश पढ़ लिया, उसमें इतना दिमाग लगाना होता नहीं है, तो दूसरे दिन आपने एसएसटी और क्या कहते हैं फिर उसके बाद फिर से साइंस कर लिया। तो ऐसे कॉम्बिनेशंस बना के चलो, दो घंटे निकालो रोज के, क्योंकि अगर तुम अभी दो घंटे नहीं निकाल रहे हो ना तो तुम अपने आगे के दो घंटे कम कर रहे हो। ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। हम लोग अभी नहीं करते हैं, ये सोचते हैं कि चल ठीक है अभी फ्री हुए हैं नाइन्थ क्लास से, पढ़ लेंगे पढ़ लेंगे पढ़ लेंगे। अभी अगर दो घंटे नहीं निकालोगे तो आगे काम खराब हो जाएगा। तो आगे अगर टाइम बचाना है, क्योंकि बोर्ड का साल है, बहुत सारी चीज़ें होती हैं, ठीक है, प्री बोर्ड्स वगैरह भी रख देते हैं, प्रैक्टिकल्स वगैरह भी होते हैं, तो बहुत सारी चीज़ें आगे फेस करने को मिलती है, आगे टाइम वैसे ही कम हो जाता है। तो कोशिश करो कि अभी से ही दो घंटे निकालो, दो घंटे नहीं निकाल पा रहे हो तो कम से कम एक घंटा निकालो, उसको डेढ़ घंटे में कन्वर्ट करो, फिर उसको दो घंटे में कन्वर्ट करो। But the most important thing is notes. Notes के ऊपर फोकस क्यों कर रहा हूँ? क्योंकि बच्चे लास्ट में रोते हैं कि नोट्स नोट्स नहीं है। बच्चों को ये लगता है कि ठीक है हम लोग यहाँ से नोट्स मिल रहे हैं, कहीं ऑनलाइन वेबसाइट पे देखेंगे, वो उतना कुछ खास होता भी नहीं है, उनने बस एनसीईआरटी कॉपी करके पेस्ट कर रखी होती है, वहीं से उठा के देख लेते हैं, ठीक है। अब हमारा तो क्या है कि हम लेक्चर्स जो पढ़ा रहे हैं वही आपके पास जा रहे हैं, तो वो आपके काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं, और हम फाउंडेशन लेवल के नोट्स देंगे तो जाहिर सी बात है उसमें चीज़ थोड़ी एडिशनल होंगी। दूसरा बेनिफिट क्या है नोट्स खुद से बनाने का, जब आप किसी चीज़ को लिख करके पढ़ते हैं तो वो चीज़ आप लोगों को याद होती है।
इस चीज़ का भी ध्यान रखना है। तो नोट्स अच्छे से बनाने हैं, रिवीजन अच्छे से बनाना है, करना है, टाइम सॉर्टेड रखना है। मैं ये नहीं कह रहा कि 10 घंटे दो या ये करो, मैं कह रहा हूँ दिन के 2 घंटे दो, लेकिन बढ़िया तरीके से दो, टाइम टेबल को सॉर्टेड रखना है। ये तीन चीज़ें अगर आप लोगों ने सॉर्ट कर ली है तो आप लोगों को साइंस क्लास में कोई दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है। और भी सारे बहुत सारे पॉइंट्स है, कुछ बोलेंगे क्या कहते हैं कि यार आ, ऐसे पढ़ लो, ये कर लो, वो कर लो, ठीक है। नहीं, जो ट्रेडिशनल वे है ऑफ स्टडी उसी के ऊपर फोकस करना है, नोट्स खुद से बनाने हैं। अब यहाँ पे तुम पढ़ोगे किसकी हेल्प से, लेक्चर की हेल्प से, वो तुम्हारे ऊपर है, एनसीईआरटी रीड करोगे तुम्हारे ऊपर है, रिवीजन करना है और टाइम टेबल के थ्रू जाना है। और याद रखना है कि ये जो साइंस है class 10th की आपको 11th और 12th में भी हेल्प करने वाली है। बाकी हर एक चीज़ के लिए हम हैं, Believers Batch के अंदर पूरी सारी चीज़ें अच्छे तरीके से प्रोवाइड कर रहे हैं कि वहाँ पे आप लोगों का टाइम बचेगा। लेकिन वहाँ पे भी मैं सजेस्ट करूँगा कि अगर हम आपको नोट्स दे रहे हैं तो उसको एक बार खुद से लिखना, क्योंकि लिखोगे तो दिमाग में जाएगा वरना नहीं जाएगा, तो उसको भी एक बारी लिखना है। तो ये सारे पॉइंट्स आप लोगों को ध्यान रखने हैं अपनी class 10th की साइंस को स्ट्रॉन्ग करने के लिए, ठीक है। उम्मीद है कि इसमें आप लोगों को काफ़ी चीज़ें पता लग गई होंगी। और भी ऐसे सेशंस में लेते आते रहूँगा कि किस तरीके से अपने लर्निंग पावर को इंप्रूव करना है, किस तरीके से बाकी सारी चीज़ों को ठीक कर सकते हैं। अगर आपको कोई दूसरा सजेशन चाहिए, कुछ आपके पास सजेशन है तो कमेंट सेक्शन में डालिए और मैं उसके ऊपर सजेश-, सेशन बनाता हूँ, ठीक है। तो जो भी आप लोगों के मतलब सजेशंस होंगे कि हाँ भैया इसके ऊपर सेशन बना दो, मैं उसके ऊपर क्या कहते हैं वर्क करता हूँ, ठीक है। बेस्ट ऑफ लक, और अगर चैनल पे आप नया हैं तो सब्सक्राइब कर देना और इस वीडियो को शेयर भी कर देना। Bye bye and thank you so much.